हदवानी नगरनिगम की कई वर्डों में पिछले दो महिने से स्ट्रीट लाइट खराब होने के चलते इस्थानिय लोगों ने आज नगरनिगम कार्याले में प्रदर्शन कर अधिकारियों के खिलाफ नारे बादी की लोगों का कहना है कि विकद दो महीने से लगातार स्ट्रीट लाइट खराब होने की शिकायद देने के बावजूत थी नगन निगम प्रशासन मूग दर्शक बना हुआ है आज तक एक भी लाइट ठीक नहीं कराई गई है इस वज़े से ना सिर्फ लोगों को परिशानी होती है बलकि रात में चोरी के साथ ही आपरादि घटनाओं का खत्रा भी बनता जा रहा है लोगों ने आरोप लगा है कि आज वो अपनी मांग लेकर निगम कारेले आये हैं लेकिन यहां उनकी बात सुनने को एक भी अधिकारी मौजूद नहीं है हमारे वाट छेत नंबर 37 में विगत दो माह से स्टीड लाइट की समस्या बनी हुई है और दो मेने बीच जाने के बाद सारे अधिकारी को सुचित करने के बाद भी आज तक इसका कोई समधान नहीं हुआ और आज हम लोग यहां नगर आयुक्त महुदे को इस समस्या का अउगत कराने के लिए तो आज यहां कारले पे भी कोई भी अधिकारी मौजूद नहीं है अब क्या करेंगे आज अब इनके कारलाई में हम यह अपना पत्र रिसीव कराएंगे और नगर आयुक्त महुदे इससे वार्ता करेंगे फोन से कि अगर इसका सीग्रे समाधान नहीं हुआ तो छेत्रवासियों के असाथ आंधूलन किया जाए हमारे बाद में मुख्य समस्या तो एक स्टीड लाइट की बनी हुए इन पर किसी भी अधिकारी की मोनिटरिंग नहीं है कोई भी देख रहे को और इसकी उचित व्यवस्ता नहीं हो पाती है बिलकुल बिलकुल और इस्टीड लाइटों की ऐसा प्रबंथ किया जाए कि कहीन पर तो छी ऑने हो मुआ है इसरुल्य ching कि